ब्रेड में लगाएँ, दूध में मिलाएँ, केक पर लगाएँ, कप केक्स पर लगाएँ, फ्रीज़ करके चॉकलेट के साथ खाएँ। बाज़ार से मिलने वाली 2000 वाली Nutella अब घर में सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ में बनाएँ। हाँ जी, सिर्फ सौ रुपये में इसको बनाएं। बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही मज़ेदार Nutella बनाएं और अपने बच्चों को खुश करें। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय vlog. आज मैं आपके साथ Nutella की recipe शेयर करूंगी। इतनी कम टाइम में और इतनी सस्ती बनने वाली Nutella जब से मुझे पता चला है और जब से मुझे बनानी आ गई है ना, अब मैं बच्चों को घर में ही बना कर देती हूँ। इसके लिए हमने वन के जी दूध लेना है और फुल फैट वाला दूध लेना है, चाहे आप डब्बे वाला फुल फैट वाला ले लें, चाहे आप घर का लें।
इसमें हमने डेढ़ गिलास चीनी का डालना है।
मैंने गिलास के साथ इसको मेज़र कर लिया है। अभी मैंने इसको चूल्हे पर नहीं चढ़ाया। जब हम चीनी इसकी डाल देंगे तो फिर हम इसको चूल्हे पर चढ़ाएंगे। जब इसका उबाल आ जाएगा दूध में तो हम जो आंच है ना चूल्हे की वो हम कम कर देंगे। हमने इसको मीडियम फ्लेम पर पकाना है ताकि ये दूध हमारा बाहर भी ना आए और जले भी ना, क्योंकि अगर दूध जल जाएगा या नीचे दूध लग जाएगा तो इससे फिर स्मेल आने लग पड़ेगी। हमने इसको वक्फे वक्फे के साथ इसमें स्पैचुला जो है वो चलाते रहना है। ये देखिए यहाँ पर मेरे दूध को उबाल आ गया था और मैंने मीडियम फ्लेम में कर दिया। पंद्रह मिनट के बाद मैंने देखा तो जो दूध था वो थ्री इंच नीचे चला गया था। ऐसे हमने दूध को कम कर लेना है। मैंने वन के जी दूध लिया था और हमने तब तक पकाना है जब तक ये हाफ़ के जी ना रह जाए। उसके बाद फिर मैं जब दस दस मिनट के बाद आई तो मैंने स्पैचुला इसमें चलाया चलाया और ये दूध था हमारा थोड़ा सा और नीचे आ गया था। ये देखें बाद में ये दूध की कुछ ऐसी रंगत हो जाएगी। हमने इसको बिल्कुल कंडेंस मिल्क की तरह बना लेना है, जैसे कंडेंस मिल्क होता है। और इसमें ये जो लम्स बने हैं ये बलाई की है, क्योंकि हमने फुल फैट इसमें दूध लिया था। बाद में मेरी जो गैस थी वो ऑफ हो गई थी और ये बलाई जो थी ना ऊपर आ गई थी। तो इससे आपने परेशान नहीं होना, घबराना नहीं है। बाद में हम इसमें हैंड बीटर चलाएंगे। तो यहाँ पर मैंने थोड़े से बादाम ले लिए हैं। आप ये बादाम जो है ना स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि मैं हाफ़ जो थी ना वो बादाम वाली बनाऊंगी Nutella, हाफ़ जो है वो मैं सिंपल वाली चॉकलेट स्प्रेड बनाऊंगी। तो आप इसमें ये बिल्कुल स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़े से बादाम ले लिए, उनको चॉपर में मैंने ऐसे बारीक पीस लिया था। अभी ये इतने मुझे बारीक नहीं लगे तो मैं एक बार फिर ये चॉपर को चलाऊंगी और इसको हमने बिल्कुल बारीक कर लेना है। फिर उसमें मैं ये हाफ़ कप जो ऑयल का है ना वो डालूंगी। मैंने इसको कप के साथ मेज़र कर लिया है। हाफ़ कप इसमें हम मैं ऑयल का डालूंगी और इसको मैं फिर अच्छी तरह से ना एक दफ़ा चॉपर को चला लूँगी ताकि ये अच्छी तरह मिक्स हो जाए। तो आप इसमें बादाम स्किप भी कर सकते हैं, बादाम की जगह आप इसमें अदर नट्स भी डाल सकते हैं जो आप पसंद करते हैं। जैसे इसमें पीनट भी आप डाल सकते हैं, आप सिंपल भी इसको ना कर सकते हैं। ये हमारा कंडेंस मिल्क यहाँ पर बिल्कुल रेडी हो चुका था। इसमें बलाई के जो लम्स थे वो बन गए थे। अब इसमें मैं हैंड बीटर चलाकर इसको बिल्कुल स्मूथ कर लूँगी।
ये देखें, अगर किसी के पास हैंड बीटर नहीं है तो वो इस इसको ग्राइंडर वाले जो जग में उसमें भी डालकर ना आप इसको बिल्कुल स्मूथ कर सकते हैं। ये देखें बिल्कुल मेरा स्मूथ हो गया और ये इसकी ऐसी रंगत हो गई पक पक कर। इसमें मैं से हाफ़ मैंने निकाल लिया है, बाद में मैंने जो इस ये जो आलमंड वाला मैंने पेस्ट बनाया था ना वो मैंने इसमें डाल दिया है। हाफ़ मैं सिंपल बनाऊंगी और उनको मैं फ्रीज़ करके चॉकलेट बना लूँगी। तो इसमें मैं सिर्फ टू चम्मच, ओनली टू चम्मच जो है ना कोको पाउडर के वो डालूंगी। और ये दो चम्मच जो कोको पाउडर के ये सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ में मिलते हैं। इतनी सस्ती Nutella बाज़ार जैसी, और वो भी इतनी लो कास्ट में, और वही टेस्ट इसका। ट्रस्ट मी, आप भी इसको बनाएं, आप भी इसको खाए बगैर नहीं रह सकते। तो मैं यहाँ पर इसको हैंड वाले बीटर के साथ कर रही हूँ। अगर आपके पास आप वो जो इलेक्ट्रॉनिक बीटर है जो मैंने पहले चलाया था आप वो भी चला सकते हैं, लेकिन कुछ घरों में नहीं होता, इसलिए मैं ना इसलिए मैं हैंड वाला चला कर दिखा रही हूँ बीटर कि इससे भी ये बिल्कुल स्मूथ हो जाता है। ये देखिए बिल्कुल स्मूथ हमारा हो गया है। इसमें ये थोड़े थोड़े से जो लम्स हैं ये बादाम है और ये बहुत हेल्थी होते हैं बच्चों के लिए। ये देखिए हमारी ढेर सारी जो Nutella है ना वो बिल्कुल हमारी बन के रेडी हो गई है। अब जो सिंपल वाला हमारा कंडेंस मिल्क था उसमें मैंने one tablespoon cocoa cocoa powder डाल कर ना उसको मैंने फ्रीज़ कर लिया था और वो बच्चे एज आ चॉकलेट खाएंगे। इतनी सस्ती, इतना कम टाइम इस पर लगा लगा था और बच्चे भी खुश हो गए थे। अब महंगी वाली Nutella से जान छुड़ाएं और घर में इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा। ये मेरा आज का vlog था। अगर आपको मेरा vlog अच्छा लगा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।